Hey everyone, welcome back. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक PC Manager का सॉफ्टवेयर बना के दिखाने वाला हूँ, जो कि क्या करता है, यूजर को इजीनेस प्रोवाइड करेगा जब उसे किसी सिस्टम एप्लीकेशन का यूज करना हो। फॉर एग्जांपल, अगर आपको डिवाइस मैनेजर ओपन करना है या फिर सिस्टम की प्रॉपर्टीज जाननी है या फिर टास्क मैनेजर को ओपन करना है, तो ये सब काम आप सिर्फ एक ही जगह से कर सकोगे। देखिए, कई लोगों को मालूम नहीं होता कि ये सब कहाँ से खुलते हैं, तो उनके लिए ये सॉफ्टवेयर बहुत ही कारगर साबित हो सकता है। तो चलिए मैं आपको इसका यूज़ करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे ये इसका पूरा gui है जो कि मैंने बहुत ही मॉडर्न वे में डिज़ाइन किया है। और साथ ही में आप देखिए, यहाँ पे मैंने टोटल टेन ऑप्शंस दिए हुए हैं, जिनमें एक है डिवाइस मैनेजर, फिर सिस्टम प्रॉपर्टीज़, दूसरा नेटवर्क सेटिंग, फिर ऐड और remove, mouse setting, task manager, group policy editor, system services, control panel और रजिस्ट्री एडिटर। तो ये सारी दस एप्लीकेशंस आप एक ही जगह से ओपन कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे मैं डिवाइस मैनेजर को ओपन करता हूँ। तो आप देखिए, यहाँ पे मेरे पीसी का डिवाइस मैनेजर ओपन हो चुका है। और अगर मैं चाहता हूँ टास्क मैनेजर ओपन करना, तो यहाँ पे मैं सिंपली क्लिक करूँगा। तो आप देखिए, यहाँ पे ये मेरा टास्क मैनेजर भी ओपन हो चुका है। देखिए, अगर मैं चाहता हूँ किसी प्रोग्राम को रिमूव करना, तो यहाँ पे मैं सिंपली क्लिक करूँगा। तो आप देखिए, यहाँ पे ऐड और रिमूव वाला एप्लीकेशन भी खुल गया है। तो देखिए, इस तरह से आप एक ही एप्लीकेशन की मदद से बहुत सारे काम एक साथ कर सकते हो। तो आज मैं आपको ये पूरा एप्लीकेशन बना के दिखाने वाला हूँ, तो I hope आपको ये पसंद आएगा। तो चलिए इसे क्लोज करते हैं। और सबसे पहला हम काम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए मैंने एक PC Manager नाम का फोल्डर बनाया हुआ है, तो इसे ओपन करते हैं। और यहाँ पे आप देखिए, मैंने कुछ इमेजेस डाउनलोड की हुई है, क्योंकि इसे मैं बटन के अंदर शो करवाना चाहता हूँ। तो ये इमेजेस मैंने एक फोल्डर के अंदर रखी हुई है। और यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, एक सिंपली फाइल क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ main dot P Y, तो ये हमारी पाइथन की फाइल क्रिएट हो जाएगी। तो चलिए अब यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करता हूँ ओपन विद कोड। तो ये जो हमारा फोल्डर है वो विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने मेन डॉट पी वाई नाम की फाइल क्रिएट की थी उसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो ये अभी फाइल ब्लैंक है, तो इसके अंदर हमें पूरा कोड लिखना है। तो चलिए इसे लिखना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये एक gui application है, तो इसके लिए हमें सबसे पहले तो tkinter लाइब्रेरी की जरूरत होगी, तो उसे हम इंपोर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ फ्रॉम tkinter import star. फिर यहाँ पे एक और मॉड्यूल इंपोर्ट करूंगा, फ्रॉम tkinter import ttk। तो ये हम इसलिए इस्तेमाल करने वाले हैं ताकि हम बटन को थोड़ा स्टाइलिश बना सके। और हम एक और मॉड्यूल यूज करेंगे जिसका नाम है ओएस। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इंपोर्ट ओएस। अब देखिए यहाँ पे हम एक विंडो क्रिएट करेंगे, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ win is equal to T K। फिर यहाँ पे सिंपल ही नीचे लिख देंगे मेन लूप। तो इससे क्या होगा, हमारी एक सिंपल सी विंडो क्रिएट हो जाएगी। देखिए अगर मैं इसे रन करूँ तो आप देखिए यहाँ पे एक विंडो आ चुकी है, लेकिन अब हमें इसका साइज और इसकी पोजीशन डिफाइन करनी है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा विन डॉट जियोमेट्री और इसके अंदर लिखूंगा 350 जो कि हमारी विड्थ होगी। फिर यहाँ पे 320 लिखूंगा जो कि हमारी हाइट है। फिर यहाँ पे प्लस लिखूंगा और लिखूंगा 550 और फिर अगेन प्लस लिख के 200। तो ये हमारी विंडो की पोजीशन है। तो ये क्या दिखाता है कि जब भी हमारी विंडो ओपन होगी तो वो एक्स एक्सिस पे 550 पिक्सल पे होगी और वाई एक्सिस पे 200 पिक्सल पे होगी। तो चलिए अब इसे रन करते हैं। तो आप देखिए ये यहाँ पे विंडो आ चुकी है और इसकी साइज भी डिफाइन हो चुकी है। अब अगर इसे अगेन रन करें तो ये हमारी विंडो वही पोजीशन पे आएगी। चलिए इसका टाइटल रख देते हैं विन डॉट टाइटल और इसका टाइटल हम रखेंगे PC Manager. तो ये हमारा टाइटल भी सेट हो चुका है। अब देखिए हमें क्या करना है, ये जो हमारी विंडो है अभी आप देखिए अगर इसे मैं रन करूँ तो ये अभी छोटी बड़ी हो रही है, लेकिन हम ऐसा नहीं चाहते। तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसकी एक मेथड होती है रिसाइजेबल, तो उसके अंदर हम फॉल्स फॉल्स कर देंगे तो क्या होगा, ये हमारी विंडो छोटी बड़ी नहीं होगी। देखिए अब अगर इसे मैं छोटा बड़ा करना चाहूँ तो ये नहीं हो रहा। तो इस तरह से आप रिसाइजेबल मेथड का यूज करके विंडो को छोटा बड़ा होने से रोक सकते हो। अब देखिए ये जो मेरी विंडो है उसका बैकग्राउंड कलर मुझे व्हाइट करना है, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा B G is equal to white. तो इससे क्या होगा, मेरी जो विंडो है उसका बैकग्राउंड कलर वाइट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे वाइट हो चुका है। अब चलिए यहाँ पे जो हमारी विंडो है, देखिए अगर इसे अगेन मैं रन करूँ तो यहाँ पे आइकॉन है जो कि tkinter का आइकॉन है, लेकिन मैं इसे चेंज करना चाहता हूँ, इसलिए मैं सिंपली क्या करूँगा, win dot icon bitmap नाम की मेथड होती है उसको कॉल करूंगा और उसके अंदर मैं मेरे आइकॉन का पाथ दे दूंगा। तो हमारा जो आइकॉन है वो इमेजेस नाम के फोल्डर में है और उस आइकॉन का नाम है विन आइकॉन डॉट आई सी ओ। तो देखिए आइकॉन फाइल का एक्सटेंशन होता है आईसीओ, तो मैंने सिंपली इस फाइल का यूज किया है। अब देखिए अगर इसे अगेन रन करूं तो यहाँ पे इसका आइकॉन चेंज हो चुका है। तो इस तरह से हमने पूरी विंडो का स्ट्रक्चर रेडी कर लिया है। अब देखिए हमारा जो विंडो है उसके अंदर हमें कुछ इमेजेस की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सभी इमेजेस को यहाँ पे रीड करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सिंपल यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ I M G one is equal to photo image और यहाँ पे मैं लिखूंगा file is equal to images slash title dot P N G. और इस तरह से मैं क्या करूँगा, हमें और 10 बटन चाहिए, तो इसलिए मैं यहाँ पे इसे कॉपी करूँगा और नीचे 10 बार इसे लिख दूंगा, 6 7 8 9 और 10। तो ये हमारी 10 इमेजेस हो गई। अब हमें सिंपली क्या करना है, ये जो हमारी इमेजेस है उनका नाम चेंज करना है। आप देखिए अगर मैं इस फोल्डर को ओपन करूं तो यहाँ पे मैंने सब इमेजेस के नाम ऑर्डर में लिखे हुए हैं, I am G one से लेके I am G ten. तो मुझे सिर्फ ये वाले नाम को चेंज करना है, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा I am G one और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, लास्ट में आके अल्टर बटन को प्रेस करूँगा और यहाँ पे क्लिक करता जाऊँगा। तो यहाँ पे ये मल्टी कर्सर फंक्शनलिटी की मदद से हम इसे चेंज कर सकेंगे। तो देखिए ये सारे एक साथ चेंज हो जाएंगे। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ IMG और अब सिर्फ मुझे इन सभी नामों को चेंज करना है 2 3। तो ये सभी नाम चेंज हो चुके हैं। और ये जो हमारी ऊपर वाली जो टाइटल की जो इमेज है वो हम टाइटल में एक लोगो दिखाने के लिए यूज़ करेंगे। तो चलिए ये हमारा काम हो चुका है और अभी हम देखते हैं कि कोई एरर तो नहीं आ रही। तो देखिए यहाँ पे कोई एरर नहीं है। तो ये जो सारी इमेजेस थी उसे हमने रीड कर लिया है। तो चलिए यहाँ पे हम सबसे पहले टाइटल बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ टाइटल और यहाँ पे एक वेरिएबल बनाएंगे win underscore title is equal to label और इसे मुझे प्लेस करना है विंडो के अंदर। तो यहाँ पे मैंने विन लिख दिया है। और यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इसके कुछ एट्रीब्यूट्स लिखेंगे। तो यहाँ पे अब मैं नीचे आ जाता हूँ, यहाँ पे मैं इसका टेक्स्ट दे देता हूँ। तो इसका जो टेक्स्ट है वो हम रखेंगे PC Manager. तो यहाँ पे मैंने PC Manager लिखा है। और अब देखिए यहाँ पे हम इसके अंदर इमेज सेट करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ image is equal to I M G one. अब देखिए इसका मुझे फॉन्ट भी सेट करना है। तो यहाँ पे मैं इसका फॉन्ट लिखूंगा। तो इसका फॉन्ट मैं रखने वाला हूँ हेल्वेटिका और इसकी जो साइज होगी वो मैं 25 रखूँगा और इसको मैं बोल्ड कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं बोल्ड लिखता हूँ। अब देखिए ये जो हमारा लेबल है उसका बैकग्राउंड मुझे वाइट चाहिए और इसका फोरग्राउंड कलर मतलब कि फॉन्ट कलर मुझे ग्रीन चाहिए। तो ये मैंने सेट कर लिया है। तो अब देखिए अब हम क्या करेंगे, इसे पैक करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ win underscore title dot pack और यहाँ पे मैं fill is equal to X कर दूंगा। तो इससे क्या होगा, हमारा जो टाइटल वाला जो लेबल है वो हॉरिजॉन्टली पूरे विंडो के अंदर फैल जाएगा। तो चलिए अब इसे रन करते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे हमारा लोगो दिख रहा है लेकिन कोई भी टेक्स्ट शो हो नहीं रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक और एट्रीब्यूट होता है कंपाउंड नाम का, उसका यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ compound is equal to left. अब देखिए अगर इसे अगेन रन करेंगे, सॉरी यहाँ पे मुझे कॉमा लगाना है। अब देखिए रन करते हैं इसे, तो यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे हमारा आइकॉन भी आ चुका है और यहाँ पे टेक्स्ट भी आ चुका है। लेकिन यहाँ पे बीच में थोड़ी सी जगह कम है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस पे स्पेस दे देंगे और अब अगर इसे रन करें तो आप देखिए यहाँ पे बीच में जगह आ चुकी है। और सॉरी यहाँ पे मैंने लोगो गलत चूज कर लिया है क्योंकि यहाँ पे जो हमारे वेरिएबल्स थे उनके नाम मैंने चेंज ही नहीं किए। तो यहाँ पे मुझे नाम चेंज करने थे। तो यहाँ पे 3 4 और ये 11। तो देखिए ये सब नाम चेंज हो चुके हैं। और अब अगर इसे अगेन रन करेंगे तो आप देखिए ये हमारा परफेक्टली शो हो रहा है। तो ये मैंने गड़बड़ की थी लेकिन कोई बात नहीं, मैंने इसे सही कर लिया है। तो ये जो हमारे टाइटल वाले लेबल का काम था वो ख़त्म हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं एक स्टाइलिंग नाम का ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ स्टाइलिंग ऑब्जेक्ट, और ये मैंने क्यों लिखा है वो मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए यहाँ पे मैं लिखता हूँ S is equal to T T K dot style और ये मैंने ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया है। और यहाँ पे मैं लिखूंगा एस डॉट कॉन्फ़िगर और यहाँ पे एक नाम दूंगा माई डॉट टी बटन और यहाँ पे मैं इसको फॉन्ट दे दूंगा एरियल, इसकी साइज 10 और ये सभी फॉन्ट मुझे बोल्ड चाहिए। साथ ही में इसको मैं एंकर दे दूंगा वेस्ट और इसकी जो विड्थ है वो भी मैं रख दूंगा 18। तो ये जो मैंने एस नाम का जो ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है वो मैंने बटन्स के लिए किया है, क्योंकि सभी जो बटन्स है वो एक ही स्टाइल के हो गए, तो मुझे ये कोड बार बार रिपीट ना करना पड़े इसलिए मैंने ये ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है। और इसका यूज हम बटन के अंदर करने वाले हैं, तो वो कैसे करना है मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बटन सबसे पहला क्रिएट करेंगे, लेकिन ये जो सभी बटन्स है उसको हम फ्रेम के अंदर डालने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले एक फ्रेम क्रिएट करता हूँ, फ्रेम अंडरस्कोर टूल्स वन। तो ये जो हमारी पहली फ्रेम है उसके अंदर हम 5 बटन रखेंगे और हमारी जो दूसरी फ्रेम होगी उसके अंदर भी हम 5 बटन रखेंगे। तो ये मैंने पहली फ्रेम क्रिएट की है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ फ्रेम और इसको मुझे प्लेस करना है विंडो के अंदर और इसका जो बैकग्राउंड है वो भी मैं वाइट रखूंगा और इसकी बॉर्डर भी 2 रखेंगे। अब देखिए इसके अंदर मुझे बटन्स बनाने हैं। तो सबसे पहला जो हमारा बटन है वो है डिवाइस मैनेजर का। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ B T N underscore D E V M G M T, मतलब डिवाइस मैनेजमेंट, और यहाँ पे मैं टी टी के डॉट बटन लिखूंगा। तो ये जो हमारा टी टी के नाम का जो क्लास है उसके अंदर एक बटन नाम का विजेट डिफाइन किया हुआ है, तो इसका मैं यूज कर रहा हूँ और इसे मुझे प्लेस करना है फ्रेम अंडरस्कोर टूल्स वन के अंदर। तो चलिए अब इसकी प्रॉपर्टी सेट करते हैं। तो इसका जो मुझे टेक्स्ट रखना है वो है डिवाइस मैनेजर और इसके अंदर जो मुझे इमेज रखनी है वो है हमारी I am G to और इसका भी हम कंपाउंड सेट कर देंगे। तो इसका कंपाउंड हम रखेंगे लेफ्ट और इसे मुझे और स्टाइलिंग देनी है। तो वो स्टाइलिंग क्या है, तो हमने जो ऊपर नाम दिया था style is equal to my dot T button, तो ये हमने स्टाइल अप्लाई कर दी है। तो ये हमारा जो बटन था वो सक्सेसफुली बन चुका है, लेकिन इसे मुझे पैक भी तो करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं नीचे आऊँगा और यहाँ पे लिखूंगा B T N underscore dev management dot pack और इसके अंदर मैं पेड बाय दे दूंगा 0 5, मतलब कि मुझे सिर्फ नीचे की ओर ही पैडिंग चाहिए, बटन के ऊपर कोई पैडिंग नहीं चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पे 0 किया हुआ है। लेकिन आपको अगर दोनों तरफ पैडिंग चाहिए तो आप सिर्फ यहाँ पे 5 लिख सकते हो, लेकिन मुझे सिर्फ एक ही तरफ चाहिए इसलिए मैंने यहाँ पे पीछे 5 लिखा है। अब देखिए यहाँ पे हमें फ्रेम को भी पैक करना होगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ frame underscore tools one dot pack और इसको मैं क्या करूँगा, side is equal to left दे दूंगा। मतलब ये क्या होगा, हमारी जो विंडो है उसके लेफ्ट साइड पे आ जाएगी। तो चलिए अब इसे रन करते हैं। सॉरी, यहाँ पे मुझे पैरेंथेसिस को ख़त्म करना था, तो यहाँ पे मैंने कर दिया है। अब इसे रन करते हैं। तो अगेन यहाँ पे एरर दे रहा है, तो मुझे इसे रिमूव करना है और अब इसे रन करना है। तो आप देखिए यहाँ पे हमारा बटन बन चुका है और इसकी पूरी स्टाइलिंग भी हो चुकी है। तो इस तरह से हमें सारे बटन्स बनाने हैं। तो चलिए हम क्या करेंगे, सिंपली ये जो हमने बटन क्रिएट किया उसके जैसे और चार बनाएंगे फ्रेम वन में डालने के लिए। तो इसे मैं क्या करूंगा, सिंपली कॉपी करूंगा और यहाँ पे नीचे चार बार पेस्ट कर दूंगा, थ्री फोर और फाइव। तो ये हमारे पांच बटन हो जाएंगे। अब देखिए हमें यहाँ पे सिंपल इसका नाम चेंज करना है। तो ये जो हमारा दूसरा बटन है सिस्टम प्रॉपर्टीज़ के लिए, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिस्टम प्रॉपर्टीज़ और यहाँ पे मैं सभी नाम चेंज कर दूंगा। तो B T N underscore sys pro और यहाँ पे मैं लिख दूंगा सिस्टम प्रॉपर्टीज़। तो यहाँ पे लिखते हैं सिस्टम प्रॉपर्टीज़ और इसके अंदर मुझे इमेज डालनी है I M G three, बाकी सब सेम रहेगा। अब ये जो नीचे वाला बटन है वो है हमारा बटन नेटवर्क सेटअप के लिए। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा नेटवर्क सेटअप और इसे भी चेंज कर दूंगा। तो यहाँ पे नेटवर्क, फिर यहाँ पे लिख देंगे नेटवर्क सेटअप और इसके अंदर इमेज डालेंगे I M G four. अब ये वाला बटन है, तो ये वाला जो हमारा बटन है वो है ऐड और रिमूव प्रोग्राम के लिए। तो यहाँ पे लिखते हैं ऐड और रिमूव और इसको हम शॉर्ट नाम दे देते हैं ऐड आर एम और यहाँ पे भी हम लिख देंगे ऐड और रिमूव। इसके अंदर इमेज डालेंगे I am ji five और ये हमारा हो गया। अभी हमारा जो लास्ट वाला फ्रेम वन के अंदर जो बटन है उसका नाम है माउस सेटिंग। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ माउस और इसका भी नाम चेंज करके माउस सेटिंग कर देते हैं और यहाँ पे I am ji six. तो ये भी हमारा बटन क्रिएट हो चुका है, लेकिन इन सभी को हमें पैक करना होगा। तो यहाँ पे मैं इसे कॉपी करके चार बार पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे अब हम सिंपली क्या करेंगे, इन सभी का नाम चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे मैं सबसे पहला नाम चेंज करूँगा सिस प्रो। तो ये हमने सभी बटन्स को पैक कर दिया है। अब चलिए इसे रन करते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे हमने सभी पांचों बटन क्रिएट कर लिए हैं और सेम इसी तरह से हमें और पांच बटन्स क्रिएट करने हैं जो कि आएंगे हमारे राइट साइड पे। तो चले अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा सभी मसाला है इसे कॉपी करेंगे। तो चलिए यहाँ से मैं इसे फ्रेम तक कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पे अब हम नीचे आएंगे और यहाँ पे इसे पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने इसे पेस्ट कर दिया है और अभी हमें क्या करना है, इसका नाम चेंज करना है। तो यहाँ पे मैंने फ्रेम टू कर दिया है और यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, इसका नाम चेंज कर देंगे।
तो इसे भी हम डाल रहे हैं फ्रेम टू के अंदर। अब देखिए इन सभी बटन्स को हमें मॉडिफाई करना होगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे टास्क मैनेजर, क्योंकि ये टास्क मैनेजर का बटन है, और यहाँ पे भी हम लिख देंगे टास्क एम जी आर। यहाँ पे हम लिखेंगे टास्क। फिर यहाँ पे जो हमें इमेज लगानी है वो है हमारी I am G seven. तो ये हमारा बटन क्रिएट हो चुका है। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, ये वाला जो बटन है हमारा वो है ग्रुप पॉलिसी एडिटर के लिए। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ ग्रुप पॉलिसी एडिटर, और यहाँ पे हम लिख देते हैं ग्रुप, और इसको भी चेंज करके कर देंगे ग्रुप पॉलिसी एडिटर, और इसको इमेज दे देंगे I am G eight. तो ये हमारा सेवन्थ बटन भी क्रिएट हो चुका है। अब इसको हम चेंज करेंगे सर्विसेज के लिए। तो यहाँ पे सर्विसेज लिखा हमने, और यहाँ पे भी लिख देते हैं सर्विसेज। यहाँ पे चेंज करके सर्विसेज, और यहाँ पे I am G nine. फिर ये जो हमारा सेकंड लास्ट बटन है वो होगा कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए। तो यहाँ पे मैं कंट्रोल पैनल लिखता हूँ, और यहाँ पे सिंपली पैनल लिख देता हूँ, और यहाँ पे कंट्रोल पैनल, इसे मैं क्लोज कर देता हूँ, ये गलती से ओपन हो गया है। तो ये हमारा जो बटन है वो हो गया है, सिर्फ यहाँ पे मुझे I am G ten करना है। और ये जो हमारा लास्ट बटन है वो होगा हमारा रजिस्ट्री के लिए। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ रजिस्ट्री, और यहाँ पे भी रजिस्ट्री, और यहाँ पे लिख देते हैं रजिस्ट्री एडिटर, और यहाँ पे लास्ट वाली इमेज हमारी I am G eleven. तो ये हमारे सभी बटन्स क्रिएट हो चुके हैं। लेकिन ये जो हमारा यहाँ पे फ्रेम टू है इसे हमें साइड देनी होगी लेफ्ट की जगह राइट। तो यहाँ पे मैंने राइट कर दिया है। यहाँ पे ये सही से दिखा नहीं रहा है इसलिए मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। और चलिए इसे अगेन रन करते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे रन करता हूँ पाई मैन डॉट पी वाई। तो यहाँ पे बटन्स आ नहीं रहे हैं, हाँ, क्योंकि मैंने यहाँ पे नाम चेंज नहीं किए। तो चलिए इन सभी नामों को चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे हम लिखते हैं टास्क एम जी आर, तो इसे हमने पैक कर दिया। तो ये सभी पैक हो चुके हैं। अब चलिए इसे रन करते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे हमारा सक्सेसफुली सारे बटन्स बन गए हैं और ये हमारा जी यू आई का काम पूरा खत्म हो चुका है। तो देखिए ये हमने बहुत ही स्टाइलिश जी यू आई बनाया है। तो I hope आपको ये पसंद आया होगा। लेकिन ये जो बटन्स है अभी कुछ काम कर नहीं रहे हैं, तो ये काम करवाने के लिए हमें और भी कमांड ऐड करने होंगे। तो चलिए वो कैसे करना है मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए सबसे पहले हमें डिवाइस मैनेजर के लिए कमांड डालना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कमांड इज इक्वल टू, यहाँ पे हम लैम्बडा फंक्शन का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ लैम्बडा, फिर आपको कोलन डालना है, और हमने जो ओ एस मॉड्यूल इंपोर्ट किया था उसके अंदर एक सिस्टम नाम की मेथड होती है, तो इसको हम यूज़ करके क्या करेंगे, एक एप्लीकेशन को कॉल करेंगे। तो यहाँ पे डिवाइस मैनेजर को ओपन करने के लिए हमारे पास होता है D V M G M T dot M S C. तो इस कमांड की मदद से हम डिवाइस मैनेजर को ओपन करेंगे। देखिए अगर मैं इसे रन करवाऊँ, सॉरी यहाँ पे मुझे कॉमा डालना है, अब देखिए इसे रन करें और यहाँ पे मैं क्लिक करूँ तो आप देखिए यहाँ पे हमारा डिवाइस मैनेजर ओपन हो चुका है। लेकिन ये सब यहाँ पे ओपन कैसे हो रहा है तो वो जानने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे रन विंडो को खोलेंगे और अगर मैं सेम कमांड यहाँ पे लिखूँ D V M G M T dot M S C तो आप देखिए यहाँ पे डिवाइस मैनेजर ओपन हो रहा है। तो हम क्या कर रहे हैं, रन कमांड को ही यहाँ पे लिख रहे हैं और ओएस मॉड्यूल की मदद से सिंपली उसे कॉल करवा रहे हैं। तो बस इतना सा ही काम है और हमें इन सभी बटन्स के लिए बस कुछ ऐसा ही काम करना है। तो चलिए इस लाइन को मैं कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पे नीचे आके सिस्टम प्रॉपर्टी के लिए करना है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसे पेस्ट कर दूंगा और सिस्टम प्रॉपर्टी को ओपन करने के लिए आपको यहाँ पे कमांड लिखना होता है S Y S D M dot C P L. देखिए अब अगर इसे अगेन रन करूँ और यहाँ पे सिस्टम प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे हमारे सिस्टम की प्रॉपर्टीज़ ओपन हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से हम क्या करेंगे, सभी बटन्स के लिए कमांड लिख देंगे। तो यहाँ पे मैं इसे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे नेटवर्क सेटअप को ओपन करने के लिए जो कमांड होता है वो लिखूंगा। तो यहाँ पे ये जो कमांड होता है वो है N C P A dot C P L. तो ये हमारा बटन हो चुका है। अब देखिए ऐड और रिमूव के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो कमांड होता है वो लिखेंगे। तो उसका कमांड का नाम है F Viz dot C P L. तो यहाँ पे मैंने इसे टाइप कर दिया है। अब बारी है माउस की। तो यहाँ पे माउस को ओपन करने के लिए क्या होता है, main dot C P L. अब देखिए यहाँ पे जो पीछे वाले जो पांच बटन है फ्रेम टू के, उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो टास्क मैनेजर है उसे ओपन करने के लिए हमारे पास कमांड होता है टास्क एम जी आर। यहाँ पे जो ग्रुप पॉलिसी है उसे ओपन करने के लिए हमारे पास कमांड होता है, इसे हम रिमूव कर देते हैं, G P edit dot M S C. अब देखिए यहाँ पे सर्विसेज के लिए भी लिख देते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ सर्विसेज डॉट एम एस सी। फिर यहाँ पे कंट्रोल पैनल के लिए सिंपल यहाँ पे लिखना है कंट्रोल, और ये वाला जो लास्ट है रजिस्ट्री के लिए उसके अंदर हमें क्या करना है, सिंपली यहाँ पे लिखना है आर ई जी एडिट। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ आर ई जी एडिट। तो देखिए ये हमारे सभी बटन्स के अंदर कमांड लग चुके हैं। अब सिर्फ हमें इसे चेक करना है। तो देखिए इसे मैंने रन किया। सबसे पहले डिवाइस मैनेजर, तो ये ओपन हो चुका है। सिस्टम प्रॉपर्टीज़ ये भी ओपन हो चुका है। फिर नेटवर्क सेटअप, तो देखिए यहाँ पे नेटवर्क कनेक्शन भी ओपन हो चुके हैं। अब है ऐड और रिमूव, तो वो भी ओपन हो चुका है। फिर माउस सेटिंग, फिर टास्क मैनेजर, उसके बाद है ग्रुप पॉलिसी एडिटर, फिर है सर्विसेज, फिर कंट्रोल पैनल और लास्ट में है रजिस्ट्री एडिटर। तो ये हमारे सभी परफेक्टली काम कर रहे हैं। तो आई होप आपको ये प्रोजेक्ट पसंद आया होगा और अच्छे से समझ में भी आ चुका होगा। और अगर आप चाहते हैं ऐसे ही मस्त मस्त प्रोजेक्ट के बारे में जानना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। So thank you for watching this video.